हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट ODI Match के बारे में, जो कि होने वाला है बांग्लादेश और इंग्लैंड इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच मॉर्निंग 11:30 AM को स्टार्ट होगा, वेन्यू होने वाला है Sher Bangla national cricket stadium Dhaka. तो दोस्तों तीन मैच की वनडे सीरीज है, जिसमें से फर्स्ट मैच होने वाला है ढाका में। मैच है, बांग्लादेश की होम कंडीशन रहेगी तो उसे हम लोग बिल्कुल हल्के में नहीं ले सकते। I know सबको पता है England is a very strong team, but Bangladesh अपने घर पे बहुत अच्छा क्रिकेट खेलते हैं बिकॉज कंडीशन उस तरीके से होती है, स्पिनर फ्रेंडली होती है और उनके पास क्वालिटी स्पिनर है, तो एक इंटरेस्टिंग मैच हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या, आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। क्यों ज्वाइन होना है मेरे भाई? बिकॉज इस चैनल पे आपको सारे मैचेस की फाइनल Teams मिलती है। इंटरनेशनल मैचेस चल रहे हैं, पीएसएल चल रहा है, फोर्थ से हमें डब्ल्यू डब्ल्यू पी एल देखने को मिल जाएगा, वुमेन्स प्रीमियर लीग, ठीक है, उसके मैचेस हम लोग रेगुलर कवर करेंगे। तो आ जाओ Telegram Channel पे, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं अब हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया कि पिचेस स्पिनर फ्रेंडली होती है और स्पिनर फ्रेंडली ही रहेगी। हालांकि जो अभी रिसेंटली यहाँ पे बांग्लादेश प्रीमियर लीग हुआ उसमें हमें रन बनते हुए दिखी, अच्छी बैटिंग विकेट देखने को मिली, बट uh, मुझे लगता है कि यहाँ पे वनडे मैच में आपको अगेन स्पिनर फ्रेंडली कंडीशन देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो रिसेंट मैचेस हुए थे, इंडिया जब गई थी बांग्लादेश पिछले साल, तब अगर आप देखोगे तो दोनों मैचेस इंडिया यहाँ पे हार गई थी, ठीक है। इंडिया ने पहले मैच में सिर्फ 186 बनाए थे, बांग्लादेश ने 187 बना दिए थे 9 विकेट के नुकसान पे, जहाँ पे 8 विकेट स्पिनर्स को 11 विकेट पेसर्स को मिली थी। फिर बांग्लादेश ने 271 बनाए थे अगले मैच में, इंडिया 266 ही बना पाई थी। यहाँ पे पेसर्स को 8 विकेट थी, स्पिनर्स को 8 विकेट थी, ठीक है। तो मुश्किल होता है खेल पाना, रन बना पाना थोड़ा सा यहाँ पे डिफिकल्ट होता है स्पिनर्स के लिए, यहाँ पे हेल्प होता है, ये थोड़ा नोट करके चलना। तो इंटरेस्टिंग मैच रहेगा। दो मैच में पेसर्स को 19 विकेट, स्पिनर्स को 16 विकेट्स मिली थी। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग सबसे पहले इंग्लैंड के बारे में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। अब यहाँ पे ना कुछ चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है फिलिप साल्ट खेले ही ना, बिकॉज पिछले मैच में क्या होता है डेविड मलान और जेसन रॉय ओपन कर रहे थे जब ये साउथ अफ्रीका सीरीज हुई थी और फिलिप साल्ट नहीं खेल रहे थे, ठीक है। तो हो सकता है कि फिर से डेविड मलान जेसन रॉय ही ओपन करे, ठीक है। और वन डाउन ये लोग जेम्स विंस को खिलाए, टू डाउन विल जैक्स को ये डेब्यू करवा सकते हैं, तो वो थोड़ा सा नोट करके चलना। फिर उसके बाद Jos Buttler, Moeen Ali, Sam Curran, Chris Woakes, Jofra Archer, Adil Rashid और मार्क वुड, कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। और अगर बहुत ज़्यादा स्पिनर फ्रेंडली कंडीशन है तो ये चाहे तो क्रिस ओक्स के जगह पे एक एक्स्ट्रा स्पिनर खिला सकते हैं in the form of Rehan Ahmed, ठीक है। तो ये थोड़ा नोट करके चलना। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग इनके ओवरऑल स्टैट्स, इनका रिसेंट फॉर्म, सब कुछ हम लोग देख लेते हैं। तो सबको पता है कि जेसन रॉय का फॉर्म क्या रहा है, ठीक है। जेसन रॉय स्ट्रगल करके आया है, एक हंड्रेड लगाए थे उन्होंने अगेंस्ट साउथ अफ्रीका जो रिसेंट सीरीज हुई थी, बट ओवरऑल इनका फॉर्म खराब चल रहा है। अभी पीएसएल में खेल रहे थे, वहां पे भी ऐसा कुछ बहुत अच्छा नहीं किया हुआ है। फिलिप साल्ट के पिछले चार टी ट्वेंटी मैचेस जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में खेले थे, पांच एक्चुअली, नाइन वन थर्टीन ट्वेंटी टू और एट वहां पे बनाए थे। इनका वनडे में अब तक फोर्टी फोर का एवरेज रहा है फॉर इंग्लैंड, फोर्टी फाइव का माफ करना, बट लेट्स सी खेलते हैं कि नहीं खेलते वो देखने लायक बनेगा।
एग्रेसिव खेलेंगे ऑब्वियसली, ठीक है, अगर खेलते हैं तो। डेविड मलान ने लास्ट वनडे मैच में हंड्रेड लगाया था against South Africa, in South Africa, इनका 53 का एवरेज बनता है, कंसिस्टेंट बैटर है, बट स्पिन के सामने इनका स्ट्रगल है, ठीक है। जेम्स विंस तगड़े फॉर्म से आ रहे हैं, पीएसएल में रिसेंटली खेल के आए, four twenty two, forty six, seventy five, twenty seven run बना के आए, इनका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा देखने को मिला है, तो इनका भी थोड़ा नोट करके चलना, बट 29 का एवरेज इनका वनडे में है, तो वो भी थोड़ा सा इशू रहेगा। बटलर भी 100 लगा के आए अपने पिछले मैच में अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, उससे पहले 94 नोट आउट बनाए थे, फॉर्म तो आपको पता है कि नेक्स्ट लेवल चल रहा है, टीम के कैप्टन है, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। मोइन अली का रिसेंट फॉर्म बैटिंग के साथ 41, 51 और 11 है, बट बॉलिंग बहुत कम करी है, बहुत कम करी है, बट यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। सैम करन पिछले तीन वनडे मैच में चार विकेट से 17, 28 और 11 कुछ इस तरीके से इनकी इनिंग्स रही है, तो ओवरऑल ऑब्वियसली फॉर्म अच्छा है। क्रिस वोक्स इज देयर, पिछले दो मैच में सिर्फ एक विकेट है, 14 और 9 रन इन्होंने बनाए हैं, यहाँ पे भी उतना कुछ इनको हेल्प मिलने नहीं वाला, तो ये भी नोट करके चलना। जोफ्रा आर्चर इज देयर, पिछले मैच में छह विकेट निकाले थे against South Africa, again come back कर चुके हैं और आपको पता है कितनी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। आदिल रशीद ने निकाली थी छह विकेट तीन मैच में अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, यहाँ पे और ज्यादा अच्छा करना चाहिए। मार्क वुड को पिछले चार टी ट्वेंटी मैच में मिली है करीबन नाइन विकेट्स, तो गन पेसर है और मुझे लगता है डेथ में बॉलिंग आपको करते हुए दिखेंगे, अब आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं और बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं साउथ बांग्लादेशी बैटर्स को। बेंच पे विल जैक्स है जो जबरदस्त फॉर्म से आए, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में बहुत अच्छा करके आए, thirty four, fifty six, sixty two not out, दो विकेट, एक विकेट और तीन विकेट भी निकाली, थोड़ा बहुत राइट आर्म और ब्रेक स्पिन बॉलिंग भी कर लेते हैं और आपको डेब्यू करते हुए दिख सकते हैं, there is a high chances, ठीक है। साकिब महमूद कम बैक कर रहे हैं बट मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। रिस टॉपली इज देयर जो पिछले दो वनडे मैच में कोई विकेट नहीं है। Rehan Ahmed is there, young leg spinner है, नाइनटीन ईयर्स की एज है, अच्छा किया था अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में, पिछले चार पांच मैचेस में भी अगर देखोगे तो अच्छा किया है। अगर बहुत ज़्यादा स्पिनर्स के लिए हेल्प है तो आपको यहाँ पे ये डेब्यू करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है, तो ये नोट करके चलना। बात करते हैं बांग्लादेश की दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। तमीम इकबाल के साथ ओपन कर सकते लिटन दास, वन डाउन नजमुल हुसैन शांतो, फिर शकीब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, महमूदुल्लाह, आफिफ हुसैन, देन मेहंदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद, मुस्तफिजुर रहमान, इबादत हुसैन, ठीक है। और अगर टीम चाहे तो इबादत हुसैन की जगह पे तैजुल इस्लाम को एज ए एक्स्ट्रा स्पिनर खिला सकती है। इनके रिसेंट फॉर्म, रिसेंटली उन्होंने मोस्टली टी ट्वेंटी क्रिकेट ही खेला हुआ है, बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेल के आए मोस्ट ऑफ प्लेयर्स, ऑब्वियसली सारे प्लेयर्स, तो वही बात करेंगे। तो अगर आप देखोगे तमीम इकबाल ने सेकंड लास्ट में 95 की पारी खेली थी बिग बैश लीग, माफ करना बांग्लादेश प्रीमियर लीग में, और इनका वनडे में 37 का एवरेज, थोड़ी अच्छी बैटिंग करते हैं वनडे क्रिकेट में, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टीम के कैप्टन है। लिटन दास का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, बिग बैश, माफ करना फिर से बिग बैश आ रहा है, बीपीएल में भी अच्छा करके आए हैं, इंपॉर्टेंट पिक करेंगे। नजमुल हुसैन शांतो ने 64 की पारी खेली थी बीपीएल में, अच्छे प्लेयर है बट अब तक उतना कुछ खास किया नहीं इन्होंने बांग्लादेश के लिए, सिर्फ सिर्फ 14 का एवरेज है। शकीब बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है, इनका बीपीएल बहुत अच्छा रहा जाता, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देंगे तो obviously straight forward pick as a captain. Mushfiqur Rahim का बीपीएल भी ठीक रहा था, 55 not out, 39, 29, 74 not out, तो और वैसे भी वनडे क्रिकेट में और भी बेटर खेलते हैं, इंपॉर्टेंट पिक है। महमूदुल्लाह 39, 4 not out, 36, 9 और 34 की कुछ अच्छी पारियां इन्होंने खेली हुई है, थोड़ा बहुत ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग कर लेते इफ रिक्वायर्ड। आफिफ हुसैन का भी ठीक रहा था बीपीएल 37, 34, 66 रन, ठीक है, ये भी बड़े शॉट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं और जरूरत पड़ने में थोड़ी बॉलिंग कर सकते हैं। तस्कीन अहमद के पिछले पांच मैच में छह विकेट है, इंपॉर्टेंट पेसर रहेंगे फॉर Bangladesh. Then उस मेहंदी हसन मिराज है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देंगे। और आपको बहुत अच्छे से याद होगा जब इंडिया गया था बांग्लादेश तब इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था विथ बैट विथ बॉल, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। मुस्तफिजुर रहमान थोड़ा रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है, बट बीपीएल इनका पिछले चार पांच मैचेस ठीक रहे थे, डेथ में बॉलिंग करते, विकेट्स निकालने के लिए जाने जाते हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे ऐसे कंडीशन में जहाँ पे पिच स्लो रहती है, ठीक है। ये बात है। दूसरे इन क्वालिटी पेसर है, रिसेंट इनका फॉर्म भी अच्छा रहा था, इंडिया के सामने भी इन्होंने अच्छा किया था। हसन महमूद एक अच्छे पेसर है, तैजुल इस्लाम इनके अगेन एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, क्वालिटी स्पिनर है। और तोहिद रिदो है, इन्होंने अच्छा किया था बीपीएल में, इसलिए इनको चांस मिला है। लेट्स सी इनको खेलने का मौका मिलता है नहीं मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों बात करते हैं एक्सचेंज 22 की। अभी तो फर्स्ट मैच का कोई अपडेट ऐड हुआ नहीं है, बट हाँ सीरीज वाइज के लिए जरूर ऐड हो चुका है। तो हम लोग चलते हैं सीरीज वाइज में, और जो तीन मैचेस है वनडे मैचेस, उसके लिए हम लोग देखेंगे कि किस प्लेयर को हम लोग बाय या फिर सेल कर सकते हैं पूरे सीरीज के लिए, ठीक है। तो स्पिनर फ्रेंडली कंडीशन रहेगी, ये बात याद जरूर रखना। हम लोग चलते हैं पहले इंग्लैंड में, ठीक है, और नीचे से मैं स्टार्ट करूंगा जिसमें आपको आदिल रशीद मिलते हैं वन सिक्सटी में। थोड़ा रिस्क लेके बाय कर सकते हो। तीन मैच में छह विकेट निकाली थी इन्होंने इन्होंने अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। यहाँ पे तीन मैच में छह विकेट निकालने की भी हाई चांसेस रखते हैं बिकॉज स्पिनर फ्रेंडली कंडीशन रहेगी। तीन मैच में छह विकेट निकाल लेंगे तो डेढ़ सौ पॉइंट वहीं पे हो जाते हैं, ठीक है, और कैचेस विचेस पकड़ के 160 क्रॉस कर जाएंगे। बट अगर ये सात आठ विकेट्स निकालते हैं तो वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा प्रॉफिट देके जा सकते हैं, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो एट वन सिक्सटी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो 170 मलान को सेल करने का या फिर थोड़ा सा जेसन रॉय को सेल करने का मैं सोच रहा था बिकॉज स्पिनर फ्रेंडली कंडीशंस रहेगी। देखते टॉस के टाइम पे अगर हमें पता चलता है, कंफर्मेशन मिलता है कि हाँ hundred percent spinner friendly condition है, तो फिर आप जेसन रॉय को सेल कर सकते हो। देन आप चाहो तो थोड़ा रिस्क लेके मलान को भी सेल कर सकते हो, बट रिस्क रहेगा, ये बात जरूर याद रखना, ठीक है। इसके अलावा मैं कोई और ज़्यादा रिकमेंड यहाँ पे करने नहीं वाला। थोड़ा रिस्क लेके बटलर को सेल करने का मैं बोलने वाला था, बट भाई साहब वो बंदा अलग लेवल पे खेलता है, एक ही मैच में सारे पॉइंट्स देके खत्म कर देगा, तो मैं आपको रिस्क लेने का वहाँ पे सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। बांग्लादेश की ओर से आपके पास ऑप्शंस कौन से बन सकते हैं? मुझे यहाँ पे कुछ खास ऐसे प्लेयर्स मिले नहीं टू बाय और to sell, to be honest, but देखते हैं यार, मुझे यहाँ पे कोई उतना ठीक लग नहीं रहा है, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको बताया आप इंग्लैंड की ओर से ट्राई कर सकते हो, ओके। तो दोस्तों आप देख सकते हो नाइन प्लेयर्स में अपने टीम में पिक कर चुका हूँ। यहाँ पे मैं ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं करूँगा। हो सकता है कि ये दो बैटर्स के ऊपर चेंज करने का मैं सोचूं, हो सकता है कि इनको या मैं ड्रॉप करने का सोचूं, बट अभी के लिए मैंने इनको पिक किया है, तो ये नाइन प्लेयर्स को मैं पिक कर चुका हूँ। अब हमें और दो प्लेयर्स को पिक करना है, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे विकेट कीपर सेक्शन में, जहाँ पे मैंने बटलर को पिक कर लिया है, but other than Buttler Liton Das is there, जो कंसिस्टेंट है फॉर बांग्लादेश, ओपन कर सकते हैं, विकेट कीपिंग डेफिनेटली करेंगे, तो आप उनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। या तो फिर मुशफिकुर रहीम भी इनके लिए विकेट कीपिंग करते हैं, तो वो भी नोट करके चलना, ठीक है। Mushfiqur Rahim is consistent batter, try कर सकते हो ग्रैंड लीग में या फिर स्मॉल लीग में if you want. Philip Salt खेलते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। बैटिंग में मलान को और इकबाल को लिया है, दोनों लेफ्ट हैंड बैटर्स को लिया है, but there is a high chances की दोनों फ्लॉप हो जाए या फिर दोनों में से एटलीस्ट एक फ्लॉप हो, तो ये नोट करके चलना। रॉय इज देयर, अगर आपको सेफ जाना है रॉय को लेना है ले सकते हो, महमूदुल्लाह को ट्राई कर सकते हो। विंस देखो मैंने ना नंबर तीन और नंबर चार पे इंग्लैंड के लिए कौन खेलेगा I am not sure, मैं अभी यहाँ पे कंफ्यूज हूँ, क्या जेम्स विंस को चांस मिलेगा, क्या विल जैक्स डेब्यू करेंगे या दोनों एक साथ खेलेंगे। वो इंटरेस्टिंग है, वो देखने लायक बनेगा। टॉस के टाइम पे ही हमें पता चलेगा कि एग्जैक्टली कौन खेलने वाला है। तो अब इस पॉइंट पे मैं ना विंस को ले रहा हूँ, मैं विल जैक्स को ले रहा हूँ, मैं दोनों को नहीं ले रहा हूँ। देखेंगे क्या सिचुएशन है, क्या करने मतलब क्या बैटिंग ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग हम लोग सोचेंगे। बट आप डेफिनेटली विंस को और विल जैक्स को ट्राई कर सकते हो। नंबर तीन पे जो भी आएगा ना, मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, उसको आप लोग डेफिनेटली अपनी टीम में रख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा हम लोग चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन, जहाँ पे शकीब, मेहंदी हसन मिराज, मोइन अली तीनों स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर्स को मैंने पिक कर लिया है, ठीक है, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा Sam Curran is there, ninety percent public ने लिया हुआ है। क्या ड्रॉप करना चाहिए? देखो रिस्क लेना है तो ड्रॉप कर सकते हो, रिस्क लेके इनको ड्रॉप कर सकते हो, बट मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो, बिकॉज रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है, डेथ में बॉलिंग करते, विकेट्स निकालते, जरूरत पड़ने में बैटिंग कर सकते, तो ऑलराउंडर है। हाँ मुझे लग रहा है कि इस मैच में कुछ ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पाएंगे, बट स्टिल सेफ ऑप्शन है, हम लोग लेके चलेंगे। Chris Woakes is there, but आप इनको ग्रैंडली में मोस्टली ट्राई करना, यहाँ पे उतना पेसर्स के लिए हेल्प है नहीं, बट स्टिल सामने बांग्लादेश से थोड़े वीक बैटर्स होते हैं तो विकेट्स मिल सकती है। बॉलिंग सेक्शन में तीनों इंपॉर्टेंट इंग्लैंड के बॉलर्स में ले चुका हूँ, जोफ्रा, मार्क वुड और आदिल रशीद। अब इसके अलावा Taskin Ahmed from Bangladesh is there, ठीक है, Mustafizur Rahman from Bangladesh is there. अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग है, मुस्तफिजुर रहमान का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद इबादत हुसैन इज देयर, ठीक है, Taijul Islam as a left arm orthodox spinner अगर ये खेल रहे हैं तो हो सकता है कि मैं इनको लेने की सोचूं, ठीक है, इनको मैं टीम में लेने की सोच सकता हूँ, ये थोड़ा नोट करके चलना, ठीक है। अब इसके अलावा ना विकेट कीपर सेक्शन में लिटन दास है, तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ फाइनल प्लेयर में किसे लूँ। I am going with Liton Das at this point of time, but हम फाइनल जो ऑप्शन हम लोग देखेंगे कि क्या बैटिंग ऑर्डर रहती है दोनों टीमों की और क्या पिच रिपोर्ट मिलता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग फाइनल दो प्लेयर्स को पिक करेंगे। बट अभी के लिए हम लोग ये टीम बनाते हैं, ठीक है। कैप्टन एज कैप्टन से देखो मेरे हिसाब से Shakib Al Hasan is a default captaincy option. I know Buttler को मोस्टली लोग कैप्टनसी देंगे, but Shakib Shakib is a more safer option because वो आपको प्रॉपर बैटिंग प्रॉपर बॉलिंग देने वाले हैं, तो मैंने शकीब को ही कैप्टनसी दी हुई है। वाइस कैप्टनसी के लिए देखो Buttler is a straight forward option, बिल्कुल कर सकते हो, बट कितना ईजी हो पाएगा यहाँ पे बैटिंग कर पाना वो भी देखने लायक बनेगा। और वैसे भी वो थोड़ा सा मिडिल ऑर्डर लोअर ऑर्डर में आएंगे तो वहाँ पे और भी मुश्किल होता है स्पिन के सामने खेल पाना, ठीक है, जितना मैंने पिछले दो वनडे मैचेस देखे थे इंडिया के अगेंस्ट, ठीक है। इसके अलावा बटलर के अलावा सोच सकते हो आप लोग मोइन अली के लिए, बिकॉज यहाँ पे आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ओपनर लेफ्ट हैंड बैटर है, मिडल ऑर्डर में Shakib Al Hasan left hand batter है, Afif Hossain is left hand batter है, तो लेफ्ट हैंड बैटर है इस टीम में, तो मोइन अली वहाँ पे एक दो विकेट्स निकाल सकते हैं और बैटिंग मिले तो रन बना सकते हैं, तो आप मोइन अली को वीसी करने का सोच सकते हो। और अदर देन दोज ऑप्शंस मुझे लगता है मेहंदी हसन मिराज ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, बिकॉज अच्छे off break spinner obviously last time बहुत अच्छा किया था अगेंस्ट इंडिया।
और जोफ्रा आर्चर, आदिल रशीद, मार्क वुड, आप इनमें से किसी को भी कर सकते हो वीसी, बिकॉज इनमें वो काबिलियत है तीन चार विकेट्स निकालने की, तो आपको जो भी ठीक लगे इन तीनों में से उसको आप लोग वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, ठीक है। बट कैप्टनसी मेरी अभी के लिए शकीब को ही है, मैं भी कंफ्यूज हूँ वाइस कैप्टनसी को लेके। मैं मेरा वाइस कैप्टन आपको Telegram Channel पे ही बताऊंगा टॉस के बाद, एक्चुअली प्लेइंग इलेवन देख के और टॉप पिच रिपोर्ट को देख के। तो आप Telegram Channel पे आ जाओ, वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगी, मेरी फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी और Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक करो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो, जब नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much guys for watching.